तो लीजिए सुनिए आदर्श हिन्दू होटल का ग्यारहवां अध्याय, लेखक विभूतिभूषण बंदोपाध्याय। घर के सभी लोग बहुत अच्छे थे। एक बार नौकरी करके हजारी की जो खराब धारणा बन गई थी वह यहाँ आकर मिट गई। ये लोग जाति के तेल, तेली हैं, इसलिए सभी ब्राह्मण का खूब आदर और इज्जत करते थे। और हजारी भी तो अपने मधुर स्वभाव के कारण उन सबका प्रिय पात्र बन गया था। कई महीनों तक काम करने के बाद पहले महीने की तनख्वाह पाते ही हजारी ने घर जाने की छुट्टी मांगी। बहुत दिनों से घर जाना नहीं हो सका। टैम्पी को कितने ही दिनों से नहीं देखा। दुकान के मालिक ने छुट्टी भी दे दी। गोपाल नगर स्टेशन से गाड़ी पर चढ़कर घर पहुंचने में रेल का भाड़ा लगभग तीन आने लगता है। बेकार तीन आने पैसे खर्च करने से तो कोई फायदा नहीं। पैदल रास्ते से हजारी गांव गांव कुल सात आठ कोस दूर है, पैदल जाना ही ठीक है। घर पहुंचते पहुंचते शाम हो गई। टैम्पी ने दौड़ते हुए आकर कहा, बाबा आओ आओ, अभी कहाँ से आ रही हो? उसके बाद अंदर से पंखा लेकर वह पंखा झलने लगी। हजारी को लगा टैम्पी के हाथ के पंखे की हवा से उसका सारा देह मन शीतल हो गया। टैम्पी के लिए तो खटने में सुख है। रानाघाट के होटल में जितना कष्ट जितना दुख था वह सब उसने टैम्पी के लिए ही तो सहा और आगे भी सहेगा। अगर बंशीधर ठाकुर के भांजे और उस लड़के के साथ रहने दो, टैम्पी ने कहा। बाबा सीधी एक दिन तुम्हारे बारे में बात कर रही थी। मेरे बारे में? हरिचरण बाबू की बेटी? हाँ बाबा, कह रही थी बहुत दिन से तुम आए नहीं, चलो ना आज वहां चलकर चाय पीना, मशीन का गाना सुनना। इसी समय टैम्पी की माँ घाट से नहाकर घर लौटी। हंसती हुई बोली, कब आए? हजारी ने कहा, अभी जरा देर हुई। सब ठीक है, रुपए मिल गए थे ना? हाँ अच्छी बात है, उनके घर का सतीश कह रहा था कि रुपए रानाघाट से नहीं बेचे। इस बीच तुम कहीं गए थे क्या? अब रानाघाट में नौकरी नहीं करता, आजकल गोपाल नगर में हूँ, बहुत अच्छी जगह में हूँ, समझी। तेली का घर है, इसलिए ब्राह्मण समझ कर मुझ पर बहुत श्रद्धा भक्ति है। खाना पीना अच्छा मिलता है, कपड़े की उनकी बहुत बड़ी दुकान है, सवेरे शाम बढ़िया नाश्ता और खाना मिलता है और जलपान भी देते हैं। टैम्पी ने पूछा, जलपान में क्या देते हैं बाबा? किसी दिन मुरमुरा नारियल, किसी दिन हलवा। टैम्पी की माँ ने कहा, बैठो जरा सुस्ता लो, चाय नहीं है नहीं तो बना देती। टैम्पी जा तो बेटी, सतीश के घर चाय है, जरा सी मांग तो ला। और यह बात कहते वक्त टैम्पी की माँ ने दोनों भौहें चढ़ाकर एक ऐसा इशारा किया जो सिर्फ अबोध बच्चियां ही किया करती हैं। टैम्पी ने कहा, इसकी क्या जरूरत है माँ, मैं बाबा को अच्छी दीदी के घर ही क्यों ना ले जाऊँ, वहाँ चाय भी मिल जाएगी, जलपान भी मिल जाएगा।
टेम्पी ने दो दो बार अतसी के घर जाने की बात कही थी, लिहाजा हजारी बेटी की राय से सहमत हुए बिना नहीं रह सका। टेम्पी की इच्छा उसके लिए बहुतों की आज्ञा से बढ़कर है। हरिचरण बाबू बैठक खाने में बैठे थे। हजारी को उन्होंने आदर से कुर्सी पर बैठाया। अरे आओ आओ हजारी, कब आए? अरे टेम्पी जा तो अपनी अतसी दीदी से कह दे कि हम लोगों के लिए चाय दे जाए, अभी मैंने भी चाय नहीं पी। अच्छे हैं बाबू? हाँ बहुत मज़े में। तुम्हारे अपने होटल का क्या क्या हुआ, रानाघाट में ही हो ना? हजारी ने संक्षेप में रानाघाट की नौकरी छूटने से लेकर गोपाल नगर में फिर नौकरी मिलने तक की बात बताई। थोड़ी देर बाद अतसी और टेम्पी ने कमरे में आकर उन लोगों के सामने एक गोल टेबल पर चाय और नाश्ता रखा। नाश्ता सिर्फ एक प्लेट में था, हजारी के लिए। हज, हरिचरण बाबू इस समय कुछ नहीं खाएंगे। बाबू आपका नाश्ता? हजारी ने पूछा। तुम खाओ, इस समय मुझे खाने से अमल हो जाता है, मैं सिर्फ चाय पीऊंगा। हजारी ने सोचा, इतने बड़े आदमी हैं, घर में इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन खाने पर अमल हो जाएगा इसलिए खा नहीं सकते, कैसी बदकिस्मती है। छियालीस की उम्र हो जाने से क्या होता है, अमल किसको कहते हैं यह मुझे मालूम भी नहीं। भूत की तरह खटने पर अमल टमल का पता नहीं चलता। दुख की बात तो यह है कि खाना ही नहीं जुटता। अतसी बहुत बड़ी प्लेट में नाश्ता ले आई थी। घी में भुना चिड़वा, नारियल का खुरचन, घर में बनी दो गरम कचौड़ियाँ और थोड़ा सा हलवा, बड़ी प्याली में एक प्याली चाय। अतसी जानती है कि टेम्पी के बाबा उसके पिता की तरह अल्पाहारी नहीं हैं, वे खा सकते हैं और खाना पसंद करते हैं। उन लोगों की हालत भी बहुत अच्छी नहीं है, लिहाजा टेम्पी के बाबा को अच्छी तरह खिलाना होगा। हरिचरण बाबू ने कहा, अपने हजारी काका को प्रणाम किया अतसी? हजारी परेशान और संकुचित हो गया। अतसी ने जब उसके पाँव की धूल लेकर प्रणाम किया तो भुना चिड़वा चबाते चबाते उसने क्या कहा यह ठीक तौर से समझ ही नहीं आया। अतसी लेकिन वहां से गई नहीं। वह हजारी के सामने थोड़ी दूरी पर खड़ी होकर उसे अच्छी तरह से देख रही थी। टेम्पी ने कहा कि उसके बाबा बहुत अच्छे रसोइया हैं। अतसी के कौतूहल का यही कारण है। हरिचरण बाबू ने पूछा, इस बार कब तक घर पर रहोगे? जी परसों जाऊंगा, दूसरे की नौकरी है, रुकने से तो काम ना चलेगा। और तुम्हारे होटल की क्या बात हुई? अभी तक कुछ नहीं कर पाया बाबू, रुपये का इंतजाम ना कर सकने पर तो आप जानते हैं। अब भी तुम्हारी इच्छा है? इच्छा तो बहुत है, जाड़ों तक जो कुछ होगा कर डालूंगा। अतसी ने पूछा, काका गाना सुनेंगे? हरिचरण बाबू ने परेशान होकर कहा, हाँ हाँ मैं तो एकदम ही भूल गया था। सुनो ना हजारी, बहुत से नए रिकॉर्ड लाया हूँ, ले आओ अतसी, सुना दो अपने हजारी काका को। हजारी ने सोचा यही लोग अच्छे हैं, इन्हें उसकी तरह मेहनत मशक्क़त करके नहीं खाना पड़ता, सिर्फ गाना और खाना पीना। शाम हो गई। दूसरे दिनों से में उसे इस समय चूल्हा सुलगाकर धुएं के बीच छोटे से रसोई घर में बैठकर मालकिन के कहने के मुताबिक तरकारी काटनी होती है। बारह महीने उसका यही काम है।
घर के अंदर उसे बारह महीने कैद रहना पड़ता है, इसलिए राह में निकलने पर खुशी होती है और आज उसे खुशी हो रही है कि ऐसा बढ़िया सजाया हुआ बैठक खाना, बड़ा आईना, बेत की कुर्सी पर बैठकर चाय पी रहा है और पास ही है टेम्पी और टेम्पी की सहेली किशोरी लड़की, मशीन का गाना। अरे यह तो सब सपने जैसा है। कितने ही दिनों से कुसुम से भेंट नहीं हुई। उसको रानाघाट छोड़े आज लगभग चार महीने से ज़्यादा हो गया और इन चार महीनों में उसने कुसुम को नहीं देखा। टेम्पी बेटी है, कुसुम भी बेटी है और नया पड़ा की वह बहू, वह भी तो एक दूसरी बेटी है। आज मशीन के गाने की मीठी आवाज़ में भावुकता के कारण सभी के प्रति उसका मन प्रेम और सहानुभूति से भर गया। बहुत देर तक मशीन का गाना होता रहा। बीच में हरिचरण बाबू किसी काम से घर के अंदर चले गए। तब सिर्फ अतसी और टेम्पी रह गए। पिता के सामने शायद अतसी को कहने की हिम्मत नहीं हुई। हरिचरण बाबू के अंदर चले जाने के बाद उसने हजारी से कहा, काका बाबू मुझे खाना बनाना सिखा देंगे? हर हजारी ने परेशान होकर कहा, सिखाऊंगा क्यों नहीं बेटी, लेकिन खाना बनाना तो तुम जानती हो, क्या क्या बना सकती हो बताओ तो। अतसी अकलमंद लड़की है, वह समझ गई कि जिसके साथ वह बात कर रही है वह रांधने का एक उस्ताद कारीगर है। संगीत की तरुण छात्रा जैसे संकोच के साथ अपने यशस्वी संगीत शिक्षक के साथ राग रागनियों के बारे में बात करता है, उसी तरह संकोच के साथ उसने कहा, जानती तो सब हूँ, शुक्तो, चचड़ी, दाल, मछली का झोल। माँ तो रसोई घर में ज़्यादा जा नहीं पाती, उनकी तबीयत खराब रहती है, मुझे ही सब करना पड़ता है। टेम्पी कह रही थी कि आप निरामिष खाना बहुत बढ़िया बनाते हैं, मुझे भी सिखा देंगे काका बाबू? टेम्पी शायद यही सब कहती रहती है तुमसे, पगली लड़की है, उसके बाद जाने। नहीं काका बाबू, मैंने और जगहों में भी आपके रांधने की तारीफ सुनी है, सभी तो कहते हैं। फिर मचलती हुई सी बोली, मुझे सिखाना ही पड़ेगा काका बाबू, मैं छोड़ूंगी नहीं। मैं टेम्पी से अक्सर पूछा करती हूँ आप कब आएंगे, मैं इसका पता लगाती रहती हूँ। उसने कहा, कहा नहीं आपसे? नहीं काका बाबू, आप मुझे सिखाइए, अच्छा खाना बनाना सीखने का मुझे बड़ा शौक है। हजारी, अच्छा खाना बनाने का तरीका एक दिन में नहीं सीखा जा सकता बेटी, जबानी कह देने से बात नहीं बनती। कम से कम दो तीन महीने लगातार मुझे तुम्हारे पीछे लगना पड़ेगा, हाथ पकड़कर बतलाना पड़ेगा। तुम रांधोगी, मैं पास खड़ा होकर तुम्हारी गलतियां सुधारूंगा। ऐसा ना होने से सिखाया नहीं जा सकता। तुम मेरी टेम्पी की तरह हो, झूठी बात कहकर मैं तुम्हें ठगूंगा नहीं। तुम बच्ची हो, सीखना चाहती हो, सिखाने में मुझे कोई आपत्ति नहीं, लेकिन किस तरह मुझे समय मिलेगा तुम्हें सिखाऊं बेटी? प्रशंसा भरी आंखों से हजारी की ओर देखते हुए अतसी उसकी बातें सुन रही थी, विशेषज्ञ उस्ताद की तरह। वजनदार बातें, बेकार की झूठी बातें नहीं, अनजान अनाड़ी की बातें भी नहीं। उनकी नज़र में हजारी गरीब रसोईया ब्राह्मण बाप नहीं है। जो रोजगार उसने अपनाया है उसका एक जानकार उस्ताद और पक्का कारीगर है।
हजारी के प्रति उसका मन आदर से भर उठा। अगले दिन हजारी सोकर उठ के तंबाकू गुड़गुड़ा रहा था कि तभी अचानक अतसी को अपने घर में घुसते देखकर वह बड़े अचरज में पड़ गया। अतसी बड़े आदमी की बेटी है, बेवक्त वह क्या सोचकर उसके गरीब के घर आई। टेम्पी घर पर नहीं थी। टेम्पी की माँ भी अतसी को देखकर बड़े अचरज में पड़ गई। उसने दौड़कर अपनी अकल के मुताबिक जमींदार की बेटी का स्वागत किया। अतसी ने कहा, काकी काका बाबू घर पर नहीं है? टेम्पी की माँ ने कहा, हाँ बेटी, उधर उस कोने में चबूतरे पर बैठे तंबाकू पी रहे हैं। टेम्पी कहाँ है? वह सदु गोप के घर मूली का बीज लाने गई है, आती होगी, बैठो ना, ठहरो जरा आसन बिछा दूं। अतसी टेम्पी की माँ के हाथ से बड़ी तेज से और बड़े सुंदर ढंग से आसन लेकर विचित्र हंसी हंसती हुई बोली, आसन रहने दीजिए काकी, बड़ी मैं कहीं कि गुरु ठाकुर आई हूँ कि मेरे लिए यत्नपूर्वक आसन बिछाएंगी। इस हंसी से, इससे ढप से सुंदर लड़की अतसी जाने कितनी सुंदर दिखाई पड़ी। टेम्पी की माँ मुग्ध दृष्टि से अतसी की ओर देखती ही रह गई। इसी बीच हजारी ने वहां आकर कहा, सवेरे सवेरे कैसे आना हुआ लक्ष्मी बेटी? अतसी ने हजारी के पास जाकर कहा, आपसे एक बात करनी है। क्या बात है बेटी? उधर चलिए जरा अलग चलकर कहूंगी। हजारी समझ ही नहीं पाया कि अतसी इतने सवेरे कौन सी गुप्त बात उससे एकांत में कहने आई है। चबूतरे की ओलती तले जाकर उसने पूछा, क्या बात है बेटी? अतसी ने कहा, काका बाबू अगर आप किसी से ना कहें तो? नहीं कहूंगा बेटी, तुम कहो। आपने होटल खोलने के लिए बाबा से रुपए मांगे थे ना? लेकिन मैं तो इस बार नहीं, पहले कहा था। यह बात तुमसे किसने कही? यह नहीं बतलाऊंगी, मैं आपको रुपए दूंगी, आप होटल खोलिए। रुपए तुम कहाँ पाओगी? अतसी ने हंसकर कहा, मेरे पास है, मैं दो सौ रुपये दे सकती हूँ। मैंने धीरे धीरे इकट्ठे किए हैं, लेकिन मैं छिपा कर दूंगी। बाबा यह बात ना जानने पाए, कोई भी ना जान सके। हजारी की आंखों में आंसू भरा है। अब तक तीन लड़कियां उसके जीवन में आ चुकी, जिन्होंने पूरे निस्वार्थ भाव से उसे उसकी ऊंची आशा की ओर आगे बढ़ना बढ़ाना चाहा। दोनों ही एक जैसी सरल हैं। तीनों ही तो उसकी अपनी सगी नहीं है, लेकिन अतसी जमींदार के घर की सुंदर पढ़ी लिखी लड़की है। उसके मन में जो इतना खिंचाव पैदा हुआ, यह तो अचरज की बात है। हजारी ने कहा, लेकिन तुमने यह बात सुनी कहाँ बेटी? नहीं बताऊंगी, पहले ही तो कह चुकी हूँ। अतसी ने हंसकर कहा, फिर भी मैं रुपए नहीं लूंगा, पहले बताओ किसने कहा है। अच्छा, नाम बताने पर आप उससे कुछ नहीं कहेंगे? किससे क्या नहीं कहूंगा, नहीं कहूंगा, यह तो समझ नहीं पा रहा हूँ। इसमें इस कहने सुनने की क्या बात है? अच्छा, मैं नहीं कहूंगा, बताओ। टेम्पी ने कहा था कि बाबा की इच्छा है कि एक होटल खोलें। मेरे बाबा से कर्ज के तौर पर रुपए मांगे थे, लेकिन बाबा रुपए नहीं दे सके। उनसे कहना ना कहना दोनों बराबर है। मैंने सोचा मेरे पास तो रुपए हैं, मैं काका बाबू को दे दूं, उनका भला होगा। मेरे पास तो यूं ही पड़े हैं। आपका होटल निश्चय ही बहुत अच्छी तरह से चलेगा, आप बड़े आदमी हो जाएंगे। मैं टेम्पी को बहुत चाहती हूँ, उसके मन में अगर खुशी हो तो मुझे तृप्ति होगी। रुपयों को संदूक में रख कर क्या होगा?
पर बेटी, तुम्हारे बाबा को बताए बिना तो मैं तुम्हारे रुपए नहीं ले सकता। अतसी बहुत उदास हो गई। हजारी के साथ उसने बहुत देर तक बचकानी बहस की। बाबा को बताए बिना रुपए लेने में क्या बुराई है? अंत में उसने कहा, ठीक है, मैं ये रुपए टेम्पी को देती हूँ। नहीं बेटा, तुम उसे भी नहीं दे सकती, तुम अभी बच्ची हो, रुपए देने का अधिकार तुम्हें नहीं, तुम तो पढ़ी लिखी हो, सोच कर देखो। ठीक है, मुनाफे पे मुझे कुछ हिस्सा दे दीजिएगा। हजारी को हंसी आई। कुसुम ग्वाला घर की बहू, अतसी सभी तो एक ही बात कहती हैं, ये सभी महाजन बनकर रोजगार में रुपए लगाना चाहती हैं, मजे की बात है। नहीं बेटी, यह नहीं हो सकता, तुम बड़ी हो, ससुराल जाओ, आशीर्वाद देता हूँ, राजरानी हो, तब अपने इस काका बाबू को जो चीज चाहे दे देना। हजारी का मन हुआ कि टेम्पी को बुलाकर डांट दे। यह सब बातें उसे अतसी से कहने की जरूरत नहीं थी, लेकिन अतसी को उसने जबान दे दी। इसके बारे में टेम्पी से कुछ कहने पर वह अतसी के कानों तक जा पहुंचेंगी, यह सोचकर वह चुप रहा। अतसी दुखी होकर चली गई। उस दिन ग्वालापाड़ा में घूमने जाकर कुसुम के बाप से मालूम चढ़ा कि कुसुम बहुत बीमार पड़ गई है, इस बार किसी तरह संभल गई है। उसने कुछ पूछा नहीं था। बातों ही बातों में कुसुम के काका घनश्याम घोष ने कहा था, बीच में पंद्रह दिनों तक रानाघाट में था दादा ठाकुर, छेने का काम इस महीने बड़ा मंदा रहा। पंद्रह दिनों तक क्यों अचानक इस समय? हजारी ने पूछा। इसके बाद ही घनश्याम ने कुसुम की बात कही। हजारी के मन में बार बार यह बात उठने लगी कि कितने ही दिनों से कुसुम से भेंट नहीं हुई, एक बार उससे मुलाकात करने जाऊं तो कैसा रहे। उसकी बीमारी की खबर सुनकर मन चंचल हो गया। जीवन में उसे एक ही लड़की पर उसका असीम स्नेह और श्रद्धा है। उसकी इच्छा हुई कि वह कुसुम के बारे में घनश्याम से और बहुत कुछ पूछे, लेकिन वैसा नहीं किया जा सकता। मन के आकुल आग्रह को मन ही में दबाकर उसने उदासीन भाव से सिर्फ इतना ही पूछा, अब कैसी है? अब तो आपके माँ बाप के आशीर्वाद से अच्छी हो गई, लेकिन घर बड़ी मुश्किल से चल रहा है। दूध दही बेचकर तो गुजारा करती थी, आज कई महीनों से चारपाई पकड़े हुए है। इधर मेरे घर की हालत तो देख रहे हो, कहाँ से क्या करूँ दादा ठाकुर। हजारी ने इसके बारे में और कुछ नहीं कहा। जैसे कुसुम के बारे में उसका सारा आग्रह खत्म हो गया। घर लौटते हुए हजारी ने सोचा कि रानाघाट तो उसे जाना ही पड़ेगा। कुसुम की बीमारी की बात सुनकर वह चुप नहीं रह सकता। कल ही वह रानाघाट जाएगा। रास्ते में अतसी के पिता हरिचरण बाबू से मुलाकात हुई। वे हाथ में मोटी लाठी लेकर टहलने निकले थे। हजारी को देखकर बोले, अरे हजारी, कहाँ से आ रहे हो? अब चलो मेरे साथ वहीं चाय पीना। हजारी को बैठक खाने में बिठाकर हरी बाबू ने कहा, बैठो, मैं अंदर से आ रहा हूँ। उसके बाद दोनों एक साथ चाय पियेंगे। जब तक घर पर हो जरा आते जाते रहा करो, यहाँ कोई आता नहीं, दिन भर अकेले बैठे बैठे समय नहीं कटता। रुको, आ रहा हूँ। हरी बाबू के अंदर जाने के जरा देर बाद अतसी एक रकाबी में पूरियां, बैगन भाजा और थोड़ा सा गुड़ ले आए।
टेबल पर हजारी के सामने रकाबी रखकर बोली, आप तब तक खाइए काका बाबू, चाय लिए आती हूँ। नहीं, पहले बाबू साहब को आ जाने दो। बाबा तो नाश्ता नहीं करेंगे, वे सिर्फ चाय पियेंगे, तब तक आप नाश्ता कर लीजिए, चाय उनके साथ ही दूंगी। अतसी गई नहीं, पास ही खड़ी रही। हजारी को थोड़ी घबराहट होने लगी। कहने की कोई बात न सूझने पर बोला, टेम्पी आज नहीं आई? नहीं, इस वक्त तो नहीं आई। और कोई बात ना सूझने पर हजारी चुपचाप खाने लगा। खाते खाते एक बार आंख उठाकर देखा, अतसी टकटकी लगाकर उसी की ओर देख रही थी। अतसी सुंदर लड़की है, टेम्पी की सखी होने पर भी उम्र में उससे चार पाँच वर्ष बड़ी है। इस उम्र में सुंदर लड़की के साथ अकेले कमरे में थोड़ी देर बिताने का अनुभव ही हजारी को नहीं है। उसे घबराहट मालूम हुई। अतसी ने अचानक कहा, काका बाबू आप मुझसे नाराज़ तो नहीं हैं? नाराज? नाराज किस लिए? सवेरे की बात लेकर? अरे नहीं नहीं, उसमें मेरे नाराज़ होने की कोई बात नहीं, बल्कि तुम्हारे ही। नहीं सुनिए काका बाबू, उसके बाद मैंने सोचा कि आप मेरे रुपए ले लेते तो बड़ा अच्छा होता। जानते हैं, भैया के मरने के बाद मैं अक्सर सोचा करती हूँ कि भैया जीते रहते तो बाबा की जायदाद मुझे ना मिलती, लेकिन अब मिलेगी। लेकिन भगवान जानते हैं काका बाबू, मैं जायदाद का एक भी पैसा नहीं चाहती। भैया जायदाद का इस्तेमाल करते तो करते, नहीं तो बाबा जायदाद का जो चाहे सो करें, उड़ा पुड़ा दें या दान कर दें। लेकिन मेरे मन में यह बात ना आने पाए कि भैया के रहने पर यह जायदाद मैं ना पाती, भैया ही पाता। जायदाद के लिए जिसे मैं किसी दिन मेरे अपने हाथ में जो कुछ है उसे भी उड़ा दूंगी। अतसी की आंखों में आंसू छलछलाए, वह चुप हो गई। हजारी धीरज दिलाता सब बोला, नहीं बेटी, ये सब बातें मत सोचो, अपने माँ बाप को संभाल कर रखोगे, तुम ही तो उनकी एकमात्र बंधन हो। तुम ऐसी हो जाओगी तो काम चलेगा? छी बेटी। हजारी सचमुच अवाक हो गया। उसने पूछा, सोचा जरा सी लड़की, इसके मन में कितना ऊंचा है, बड़ा खानदान इसी को तो कहते हैं। यह क्या बेचू के होटल की पद्दो मेरी है? हजारी ने कहा, अच्छा बेटी, मुझे रुपए देने की झक तुम पर सवार क्यों हुई, बताओ तो। तुम औरत जात अगर अच्छी होती हो तो बहुत अच्छी और बुरी होती हो तो बहुत बुरी। तुम मेरा विश्वास करती हो बेटी? आप ही देखिए ना, ना करती तो आपको रुपए देती अपने बाबा को बताए बिना। बाबा को बताने पर वे नहीं देंगे और इधर मेरे पास पड़े हुए हैं, आपका भला होगा। आपके घर की तकलीफ मैं जानती हूँ, टेम्पी की शादी करनी होगी, कहाँ आपको रुपया मिलेगा, कहाँ क्या मिलेगा। आपके रांधने की जितनी शोहरत है, आपका होटल खूब चलेगा। छः बरस के अंदर आप मेरे रुपये मुझे वापस कर दीजिएगा। अतसी के हृदय का परिचय पाकर हजारी मुग्ध हो गया। बोला, अच्छा तुम देना रुपये मैं लूँगा, मैं इसी महीने होटल खोलूंगा। तुम्हारे मुंह से भगवान ने यह बात कही है बेटी, तुम लोग निष्पाप बच्चियां हो, भगवान तुम ही लोगों के मुंह से बोलते हैं। अतसी ने हंसकर कहा, तब बात पक्की रही, लेंगे ना? पक्का ही कहता हूँ। इस बार घूम फिर कर जगह देखा हूँ, कल सवेरे ही राना घाट जा रहा हूँ। दे सक, हो सका तो राना घाट, नहीं तो गुआड़ी में जगह देखूंगा, तुम्हें खबर मिल जाएगी। मैं दो चार दिनों में घूम फिर कर वापस आ जाऊंगा।
अतसी ने कहा, बाबा की पूजा खत्म हो गई, वे आ रहे हैं, आप बैठिए, मैं आप लोगों के लिए चाय ले आती हूँ। सुनिए काका बाबू, आपने जिस दिन बाबा से हो, होटल के लिए रुपए मांगे थे उस दिन बाहर से मैंने सारी बातें सुनी थी। उसी वक्त मैंने तय कर रखा था कि मेरे पास जो रुपए हैं मैं आपको दे दूंगी। अच्छा, एक सच्ची बात बताओ तो बेटी, मेरे लिए तुम्हारे मन में इतनी दया क्यों? बताऊं काका बाबू, आपको देखकर मुझे लगता है कि आप बड़े सरल व्यक्ति, अच्छे आदमी हैं। सच कहती हूँ, आपको देखकर मुझे बड़ी तकलीफ होती है, लेकिन इसे आप दया क्यों कहते हैं? क्या मैं आपकी बेटी नहीं? हजारी, पिछले जन्म में तुम मेरी माँ थी, इसी से दया कहता हूँ, नहीं तो संतान पर क्या किसी की और कोई इतनी ममता हो सकती है? तुम सुख से रहो, राजरानी बनो, आशीर्वाद देता हूँ। मैं गरीब काका हूँ, इससे ज़्यादा क्या कर सकता हूँ? अतसी ने आगे बढ़कर अचानक झुककर हजारी के पैरों की धूल लेकर उसे प्रणाम किया और फिर जरा न रुककर फौरन घर के अंदर चली गई। रात में सारी रात हजारी सो नहीं सका। अतसी जैसे बड़े घर की सुंदर लड़की का स्नेह पाने में एक तरह का तो नशा है और वह नशा हजारी पर छा गया। यह उसके जीवन की एक अद्भुत घटना है।